नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एशियन गेम्स में। भारत के लिए 28 सितंबर को क्या शेड्यूल होगा, सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा मैं हर एक इवेंट के बारे में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए चलते हैं मेरी स्क्रीन के ऊपर। तो चलिए दोस्तों जानते हैं 28 सितंबर का पूरा शेड्यूल। तो दोस्तों सबसे पहले अर्ली मॉर्निंग कल चार बजे, सुबह चार बजे इंडिया के लिए गोल्फ के मैच शुरू हो जाएंगे, जिसमें वुमेन्स इंडिविजुअल में आपको देखने वाले हैं आदिति अशोक, प्रशांत एंड सारथ जी। और उसके बाद चार बजे ही एक और इवेंट शुरू होगा गोल्फ का, जिसमें वुमेन्स टीम राउंड वन होगा इंडिया का, जो इंडिविजुअल और टीम दोनों कंबाइन चलेंगे। और फिर उसके बाद साढ़े छः बजे सिक्स थर्टी ए एम पर ten metre air pistol men's qualification शुरू होंगे, जिसमें अर्जुन सिंह, सरबजोत सिंह एंड नरवाल शिवाजी खेलते हुए दिखाई देंगे और इन्हीं का गोल्ड मेडल मैच भी हो जाएगा ten metre air pistol team में। तो इंडिविजुअल जो खेलेंगे उसका जो फाइनल मैच होगा वो दोपहर और लगभग नौ बजे के आसपास होगा, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। ठीक है, साढ़े छः बजे आपको सिक्स थर्ट, सिक्स थर्टी पर शॉटगन रेंजेस देखने को मिलेंगे, skeet mix team qualification round होंगे टीम्स के। फिर उसके बाद आपको लगभग आठ बजे गोल्फ के मैचेस देखने को मिलेंगे, मेंस इंडिविजुअल राउंड वन, जिसमें लाहिरी जी, चौरसिया जी, जोशी एंड शर्मा जी खेलते हुए दिखाई देंगे। और आठ बजे ही आपको मेंस टीम राउंड भी इन्हीं का साथ-साथ चलता हुआ दिखाई देगा। और दस बजे फिर हमारे स्क्वॉश के लिए इवेंट शुरू हो जाएगा, जो कि women's team pool B India versus Malaysia होगा और ये मैच काफ़ी अच्छा होने वाला है। इसके बाद मेडल इवेंट होगा वर्ल्ड जिम्नास्टिक में, जो कि वुमेन्स वर्ल्ड फाइनल होगा। प्रणति नायक जी इसमें फा-, फाइनल खेलते हुए दिखाई देंगी। इसके आगे की बात करते हैं तो बारह बजकर तीस मिनट पर आपको इक्विस्ट्रेन देखने को मिलेगा, जो कि dressage individual free style final होगा, जिनके आज क्वालिफिकेशन हुए थे और हृदय विपुल एंड अगरवाला जी क्वालिफाई कर गए हैं फाइनल के लिए। इसके बाद एक बजकर तीस मिनट पर आपको स्क्वैश देखने को मिल जाएगा, जो कि इंडिया वर्सेस नेपाल होगा मेंस टीम, और ये बहुत ईजी मैच होने वाला है इंडिया के लिए। इसके बाद पाँच बजे शाम को एक इवेंट होगा जो कि फुट, अ, फुटबॉल का खेला जाएगा और ये मैच का रिजल्ट सब जानते हैं, India versus Saudi Arabia round of sixteen, और इसमें इंडिया का जीतना मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट तक नामुमकिन है, बाकी चमत्कार बचा सकता है। और फिर दोस्तों एक इवेंट शुरू और हो जाएगा सुबह साढ़े छः बजे, जो अब तक नहीं चल रहा था, BADMINTON में राउंड ऑफ सिक्सटीन वुमेन्स के लिए होगा और ये मैच बहुत ईजी होगा मंगोलिया के खिलाफ। भारत की टीम अच्छी नहीं कर रही है, लेकिन मंगोलिया के खिलाफ जीत जाएंगे बड़ी ईजिली।
इसके बाद सुबह साढ़े सात बजे साइकिलिंग के इवेंट भी शुरू हो जाएंगे, जिसमें नीरज कुमार आपको खेलते हुए दिखाएंगे देंगे ओमिनम स्क्रैच रेस वन ऑब्लिक फोर। इसके बाद फॉलो बाइड में एक और इवेंट शुरू हो जाएगा साढ़े सात बजे ही, free style women's fifty metre heat two, जिसमें आपको शिवांगी शर्मा जी खेलती हुई दिखाई देंगी और ये हीट का मैचेस होगा। इसके बाद स्विमिंग में एक और इवेंट आएगा जिसमें आप देख सकते हैं विक्रम काडे जी खेल सकते हैं, खेलेंगे, जिसमें 50 मीटर बटरफ्लाई हीट 5 में ये पार्टिसिपेट करेंगे। और दूसरा इवेंट भारत के लिए साढ़े आठ बजे टेनिस की बात करें, टेबल टेनिस, जिसमें हमारे श्रीजा अकुला जी वुमेन सिंगल्स में खेलती हुई दिखाई देंगी और इनका मैच कोरिया के खिलाफ होगा। और ठीक इसी के बाद आपको स्विमिंग में man into four hundred free style relay race भी देखने को मिलेगी इंडिया टीम की। उम्मीद करेंगे हीट मैचेस में जीत जाएं। इसके बाद आपको नौ बजकर पाँच मिनट पर women's four into two hundred metre free style swimming event भी देखने को मिलेगा इंडिया के लिए। फिर उसके बाद आपको बताएं तो टेबल टेनिस में मनिका बत्रा जी नेपाल के खिलाफ खेलती हुई दिखाई देंगी राउंड ऑफ 32 में। एंड साथ साथ ही टेबल टेनिस का मैच चलेगा जिसमें मनोज उपतल भाई खेलेंगे मालदीव्स के खिलाफ राउंड ऑफ 32 में। और टेबल टेनिस का अगला मुकाबला अचंता शरत कमल जी खेलेंगे मंगोलिया के खिलाफ, जो कि round of 32 individual event men's doubles का इवेंट होगा, सॉरी। फिर उसके बाद 12 बजे शुरू हो जाएगा बॉक्सिंग का मैच, जिसमें हमारी जैस्मीन जी खेलेंगी 57 से 60 किलोग्राम कैटेगरी के लिए वुमेन्स कैटेगरी में सऊदी अरेबिया के खिलाफ। और इसके बाद फिर एक बजकर तीस मिनट पर टेबल टेनिस के इवेंट्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें श्रीजा अकुला एंड चिताला जी खेलेंगे, जो वियतनाम के खिलाफ खेलते हुए दिखाई देंगे women's doubles round of 32 में। फिर दो बजकर पाँच मिनट पर टेबल टेनिस का अगला इवेंट शुरू होगा, जिसमें मुखर्जी सिस्टर्स खेलती हुई दिखाई देंगी कजाकिस्तान के खिलाफ women's doubles round of 32। उसके बाद एक और इवेंट होगा आपको मैन सिंगल्स में अचंता जी अकेले खेलते हुए दिखाई देंगे मालदीव्स के इस्माइल खिलाड़ी के खिलाफ राउंड ऑफ 32 इवेंट। उसके बाद तीन बजकर पच्चीस मिनट पर आपको साथियां गणेश करण जी का मुकाबला सऊदी अरेबिया के खिलाफ राउंड ऑफ 32 में देखने को मिल जाएगा। चलिए फिर शाम का मुकाबला होगा छः बज के पंद्रह मिनट पर, जो कि India versus Japan hockey match होगा और ये मेंस इवेंट होगा। और ये मैच सबसे ज़्यादा इंटेंस होने वाला है क्योंकि जापान भी हॉकी में काफ़ी अच्छा है। एशियन चैंपियंस ट्रॉफी में जापान ने भी अच्छी परफॉर्मेंस दी थी, जीते नहीं थे वो अलग बात थी, लेकिन टक्कर दी थी। एक और मैच शुरू हो जाएगा बॉक्सिंग का पाँच बजकर तीस मिनट को, जिसमें राउंड ऑफ 16 है 46 से 51 किलोग्राम कैटेगरी, और हमारे दीपक भाई खेलते हुए दिखाई देंगे जापान के खिलाफ। और ये मैच दीपक भाई के लिए बहुत खतरनाक भी हो सकता है, लेकिन दुआ करेंगे भाई जीत जाए। अगले लास्ट दो इवेंट्स जो कि एक और बॉक्सिंग का है, जिसमें हमें निशांत देव खेलते हुए दिखाई देंगे 63.5 71 किलोग्राम कैटेगरी में round of 16, it's a pre quarter final.
और एक आखिरी मैच कल का जो कि पाँच बजकर छियालीस मिनट पर होगा स्विमिंग के लिए, जो कि फाइनल मैच होगा, और इसमें हमारे आर्यन नेहरा और खुशगर्ग रावत जी पहुंच गए हैं। 800 metre free style men's fast heat ये मैच होने वाला है, जो कि मेडल इवेंट है। सो गाइज ये था कल का पूरा का पूरा स्केड्यूल। और दोस्तों आज का क्या रिजल्ट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से भी आज का रिजल्ट जान सकते हैं। दोस्तों कल से BADMINTON का आगाज हो जाएगा, उम्मीद करेंगे BADMINTON में भारत अच्छा प्रदर्शन करे, क्योंकि भारत के वैसे कुछ शटलर्स अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, बट देखते हैं, होप फॉर द बेस्ट। चलिए दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि एशियन गेम्स पर थोड़ी सी सबकी नज़र पड़ जाए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Pahadi Brothers. जय हिंद, जय भारत।